हलो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है मैं रामकुमार आया हूँ आज खेट में और आप पीछे देख रहे होंगे खेट में बॉहाई चल रही है मुफलियों की बॉहाई कर रहे हैं आज खेट के अंदर तो पूरा वीडियो देखिए और वीडियो देखे कमेंट करके बताए कैसा लगा तो आपको दिखाता हूँ मैं पूरा वीडियो मुफले की वाई किस तरह हमारे यहां करते हैं मुफले का यह बीज काम में लिया है किंग नीट टॉन्टी 20 किलो बाई यह पिकेट है सबसे पहले तो मुफली और दाने पर यह लाल दवा और पाउडर मिला कर इनको बड़े से मिक्स कर लेते हैं जिसे की जनिन के अंदर जो दिवर हैं केड़े हैं वो इनको काटे नहीं वीज को खराब नहीं करें इसलिए इनको बड़े से मिला कर पिर वाई करते हैं वाई के लिए बीज लेके जा रहे हैं तो यह गुल सिंग जी है हमारे परोशी नहीं का टेक्टर हमारे खेट में काम करता है यह बहुत ही बड़े टेक्टर चलाते हैं और बीजाई का काम बहुत अच्छे से करते हैं बीजाई चालू करती है पापा जी पीछे बेटे हैं और वही बीज डाल रहे हैं कल्टियों में में मुठ पेज ये इक सिई तagn και routes जाता है और तेक्टर सलो चता है वह अजया सिलव सब्सक्राइब करने इस में उतनी एक煮म के सबढ़ दुन सब्सक्राइब करने इंद ज्दकि जाते हैं तुमिज एक वियुआ पता है तoured ने पर आईक तो उनमें कोई जानबर निकलता तो उनको खाते हैं और आपको मैं दिखा रहा हूं बीज की इस तरह डाल जाए है इस तरह करके बीज इनमें डाला जाता है और वो चार उत्र फेल जाते हैं कल्टियों में एके करके अब जो सीन आप देख रहे हो यह बहुत ही शानदा सीन है इस वीडियो में कि वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना हमारी यह मुखने बीजते हैं वो मैंने आपको दिखाई है वीडियो अच्छा लगे तो जदे सी जदे सेयर करना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को अब यह देखो अपने लडिके साथ में जा रहे हैं आगे मैं अपने पापाजी से मिलता हूं आप देखे आगे तो आपने देखा हमारे मुफली किस तरह बात है वह पूरा खेत कता पड़ा साधी तीन वी का खेत में मुफली की बवाई हुई है और कती मुफली ना कीम हाथ से बीजी है कल्टियों से कल्टियों रहा राफ से दस दिन में उग जाए यह यह 10 दिन में लग भगे सब मुफली निकल जाएगी और अब पानी कटा दिन अबाद में देशें पशीष दिन बाद में इसमें पानी दिया जाएगा तब तक पूरी उककर यह त्यार हो ज वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना और जैदा से जैदा से शेयर करना धन्यवाद